हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। तो आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ lauki ke kopte. तो lauki ke kopte बहुत ही सॉफ्ट सॉफ्ट और नरम नरम हम कोफ्ते बनाने के लिए आपसे शेयर करेंगे। तो हमारे कोफ्ते देख रहे हैं आप लोग कितने नरम और सॉफ्ट हैं। तो हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने lauki ली हूँ, गोल वाली lauki है। इसमें काफ़ी ज़्यादा पानी रहता है और ये काफ़ी ज़्यादा नरम भी रहती है। ये छोटी सी lauki है और मैंने इसे धुल ली और छील ली हूँ, छील करके धुल ली हूँ। इसे तीन भाग में काट ली हूँ। मैं आधा हिस्सा का बना रही हूँ और किसी भी ग्रेटर से आप इसे ग्रेट कर लें। इसे मोटे वाले से करिए या पतले वाले से करिए, आपको जो भी सही लगे वो उससे करिए। मैं तो मोटे वाले से ही कर रही हूँ और इतना पतला निकल रहा है और हमारा ग्रेट भी हो गया। तो इसका पानी हमें निकालना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो काफ़ी ज़्यादा besan लगेगा तो सिर्फ besan का ही टेस्ट आएगा, इसमें lauki का पता ही नहीं चलेगा। तो हम इसे अच्छे से निचोड़ ली पानी और पानी निचोड़ ली और खुले खुले lauki हो गए हैं। तो इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो dhaniya, jira और marich, haldi, garm masala और स्वाद अनुसार namak डालें और कुटी हुई Hari mirch, pyaj जो हरी वाली आती है सग्गा pyaj और dhaniya, besan। Besan आप चाहें तो थोड़ा थोड़ा डालें या एक ही बार ले लें, फिर बाद में आपको ज़रूरत लगे तो आप ले सकते हैं। तो मैं ले ली हूँ एक ही बार। तो ज़्यादा आप besan ना डालें, नहीं तो besan का ही टेस्ट आएगा। तो मैं ज़्यादा नहीं डाली हूँ, उतना में ही हो गया है। और इतना गीला रहना चाहिए, इसको और डालकर टाइट नहीं करना चाहिए, नहीं तो वो besan का ही टेस्ट आएगा और besan भी ज़्यादा हो जाएगा और नरम नरम नहीं कोफ्ते बन कर के रेडी होंगे, वो टाइट हो जाता है। तो आप ऐसे ही ड्रो रखिएगा। आप कोफ्ते का साइज अपने हिसाब से रखिएगा, बड़ा या छोटा। मैं तो बड़ा ही रखी हूँ। तो हमारा कोफ्ता रेडी हो गया है और हम दिखा रहे हैं आपको कि कितना नरम हुआ है, बहुत ही नरम हुआ है। इसमें जूस भी भर जाता है तो काफ़ी नरम हो जाता है। तो मैं अब कढ़ाई में ऑयल डाली और थोड़ा सा tej patta और panch forn और Hari mirch कूट करके डाल दी हूँ, अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे अच्छे से भून लीजिए। इसे अच्छे से भून लेने से सब्ज़ी में एक अच्छी कलर भी आ जाती है और सोनी सोनी खुश, खुशबू भी आती है और खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। और हरा डंठल वाला ही मैं प्याज ली हूँ, सग्गा प्याज। तो आप चाहे कोई भी प्याज लीजिए, किसी भी प्याज में अच्छा लगता है। और गोल्डन ब्राउन तक भून लीजिए। और मैं एक बड़ा साइज़ का tamatar काटी हूँ और इसमें छोटे छोटे काट करके ऐड कर दीजिए। और नमक भी मैं इसके साथ ऐड कर दे रही हूँ कि जल्दी से हमारा tamatar भी सॉफ्ट हो जाए। tamatar भी सॉफ्ट हो गया है तो हम इसमें डालेंगे अब कुछ मसाले। तो मैंने dhaniya ली, जीरा और मरीच और haldi पाउडर और garm masala हम डालेंगे इसमें एक चम्मच, एक छोटा चम्मच है, मैंने छोटे चम्मच से एक चम्मच, आधा चम्मच आप अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं। तो मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट थोड़ा सा बचा ली थी तो इसमें ऐड कर दी हूँ और एक कटोरी के तकरीबन मैं पानी डाल दी हूँ कि हमारा मसाला अच्छा से भुन जाए। हमारा मसाला भून भी गया है, साइड साइड से आयल भी छोड़ दिया है तो हम इसमें डालेंगे पानी और पानी डाल करके इसे अच्छे से मिला लें और मिला करके इसमें थोड़ा सा बॉयल आने दें और बॉयल आ जाए, इसे थाली से ढक देंगे तो बॉयल आ जाएगा। तो हमारा बॉयल भी आ गया है। हम डालेंगे इसमें कोफ्ते, तो हम कोफ्ते डाल दें तो सारी कोफ्ते हम छोड़ देंगे इसमें कि अच्छा से ये पका तो है ही और ही पक जाए और इसमें जूस अंदर तक चला जाए। तो इसमें हम एक और बॉयल लाएँगे कि अच्छे से हमारे पकौड़े में घू अंदर तक चला जाए जूस। तो इसे हम ढक कर पकाएँगे तो ढक लें और ढकने के बाद हम इसे बॉयल आने दें और बॉयल भी आ चुका और आ, हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। उसके बाद हम थोड़ा सा dhaniya डालेंगे और मिक्स कर देंगे और मिक्स करके हमारा बन करके कोफ्ता रोट रेडी हो गया है। तो आप ऐसे बनाएँगे कोफ्ते तो बहुत ही नरम और सॉफ्ट होंगे आपके कोफ्ते। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करके देखिएगा। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे वीडियो पाने के लिए और बेल आइकन प्रेस कर लें कि सबसे पहले आपके पास हमारी वीडियो पहुंचे। और आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। बाय बाय दोस्तों।